कोरोना काल में संक्रमण से बचने के लिए लोगों ने क्या कुछ नहीं किया। घरों से निकलना बंद कर दिया, सामाजिक दूरी बरती, खाने पीने की चीज़ों को छूने के बाद हाथों को सैनिटाइज किया, जीने के लिए जरूरी सांसें भी मास्क बिना नहीं ली। यहाँ तक कि जानलेवा संक्रमण की दहशत इतनी थी कि एक ही मकान फ्लैट में रहने वाले परिवार के लोग अपने अपने कमरों तक से नहीं निकल रहे थे। मगर भारत में लगभग खत्म हो चुके Kovid के बावजूद Haryana के Gurugram से सामने आए एक मामले ने लोगों को हैरान करके रख दिया है। दरअसल Metro City में रहने वाली महिला Kovid की पहली लहर से अब तक अपने सात वर्षीय बेटे के साथ घर में कैद हो गई थी। उसका पुलिस और स्वास्थ्य विभाग की टीम ने रेस्क्यू किया। अब बच्चे की उम्र 10 साल हो चुकी है। अब सवाल यह उठ रहा है कि आखिर तीन साल तक महिला ने घर के अंदर सरवाइव कैसे कर लिया। राजधानी दिल्ली से सटे Gurugram का यह पूरा मामला है। शहर की मारुति विहार कॉलोनी में रहने वाली 35 साल की गुनगुन ने खुद को तीन साल से अपने मासूम बेटे के साथ घर में कैद कर रखा था। उसे लग रहा था कि बाहर निकलते ही वह और उसका बेटा कोरोना संक्रमण का शिकार हो जाएंगे। महिला के मन में कोरोना का खौफ इस कदर सवार हो गया था कि बाहर नौकरी पर जाने वाले पति राजीव को भी उसने 2020 से घर के अंदर नहीं घुसने दिया। बेबस पति ने कई महीने अपने दोस्त के घर काटे और फिर वह पास ही चक्करपुर इलाके में किराए का कमरा लेकर रहने लगा और फिर पत्नी बेटे से वीडियो कॉल पर बात करने लगा। साथ ही हर महीने सैलरी आने पर पत्नी के अकाउंट में रुपये ट्रांसफर कर देता था। उधर महिला घर में कैद रहकर ऑनलाइन की सब्जी और घरेलू जरूरतों का सामान मंगवाने लगी। डिलीवरी बॉय गेट पर ही पार्सल रखकर चला जाता था। कई बार पति ही सामान लाकर गेट पर रख देता था, फिर मास्क लगाकर वह उसे उठा लेती थी और सैनिटाइज करके इस्तेमाल करती। यही नहीं, कूड़ा डालने बाहर नहीं जाना पड़े इसलिए उसने घर के अंदर कचरे का ढेर लगा रखा था। बाहर न निकलने पर अड़ी महिला ने गैस सिलेंडर तक मंगवाना बंद कर दिया। उसका मानना था कि सिलेंडर देने वाले से उसे कोरोना संक्रमण हो जाएगा। वह इंडक्शन चूल्हे पर ही पिछले तीन साल से खाना पकाती थी। कोरोना के खौफ से पीड़ित महिला अपने बच्चे को भी बाहर नहीं निकलने देती थी और स्कूल में बात करके उसकी ऑनलाइन की क्लासेस करवाती थी। साथ ही ट्यूशन भी इंटरनेट के जरिए ही पढ़वाती थी। वहीं पति से पैसे मिलते ही बच्चे की फीस भर देती। किराए के कमरे में रह रहे राजीव ने वीडियो कॉल पर कई बार पत्नी को समझाने की कोशिश की, लेकिन वह नहीं मानी। महिला का कहना था कि बच्चे को Kovid वैक्सीन लग जाएगी तभी वह घर से बाहर निकलेगी, लेकिन अभी 10 साल के बच्चों को टीके नहीं लग रहे हैं। उधर पत्नी के व्यवहार से परेशान होकर महिला के पति ने अपने ससुर को भी कॉल किया। तब पिता ने अपनी बेटी को समझाया और बताया कि अब कोरोना केस लगभग खत्म हो चुके हैं और कोई भी खतरा नहीं है। बावजूद इसके गुनगुन घर में ही कैद रही। अब तकरीबन तीन साल होने पर राजीव के सब्र का बांध टूट गया और उसने बीती सत्रह फरवरी को चक्करपुर पुलिस चौकी में तैनात एएसआई प्रवीण कुमार से मदद की गुहार लगाई। पेशे से इंजीनियर राजीव ने बताया कि 2020 में पहली बार लॉकडाउन में ढील मिली तो वह नौकरी के लिए बाहर निकला, तभी से पत्नी ने उसे घर में नहीं घुसने दिया।
अनोखा केस सुनकर पहली बार पुलिस अधिकारी को फरियादी की बातों पर विश्वास भी नहीं हुआ, लेकिन जब राजीव ने वीडियो कॉल पर अपनी पत्नी और बेटे से बात करवाई तो फिर पुलिसकर्मी ने मामले में दखल दिया। एएसआई महिला बाल विकास और स्वास्थ्य विभाग की महिला टीम को लेकर उसके बाहर पहुंचा। किसी ने दरवाजा नहीं खोला। अपील करने पर अंदर कैद गुनगुन ने आत्महत्या तक की भी धमकी दे दी। तब किसी अनहोनी के डर से टीम वापस आ गई, लेकिन फिर दूसरे दिन पूरी योजना के तहत टीम के लोग महिला के घर जा धमके और दरवाजा तोड़कर अंदर घुस गए। पुलिस एएसआई प्रवीण कुमार ने बताया कि महिला के बेटे ने पिछले तीन साल में सूरज तक नहीं देखा था। उन्होंने कहा कि उसने Kovid के डर से इन तीन सालों में रसोई गैस का भी इस्तेमाल नहीं किया। जिस घर में महिला रह रही थी वहां इतनी गंदगी और कचरा जमा हो गया था कि अगर कुछ दिन और बीत जाते तो कुछ भी अनहोनी हो सकती थी। हालांकि मौके से सावधानी के साथ महिला और उसके बेटे का रेस्क्यू किया गया और उन्हें अस्पताल ले जाया गया। अस्पताल के डॉक्टर वीरेंद्र यादव ने महिला की काउंसलिंग की और उसे बताया कि कोरोना अब खत्म हो चुका है, लेकिन फिर भी वह किसी की मानने को तैयार नहीं थी। डॉक्टर के मुताबिक महिला मानसिक बीमारी से ग्रस्त है, उसे इलाज के लिए पीजीआई रोहतक रेफर कर दिया गया है और मनोरोगी वार्ड में भर्ती है।